जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमने ये मुहर्रम स्पेशल चोंगा बनाया है, जो कि सबसे बेस्ट तरीके से बना है। Welcome back to my channel S P Shanaya की रसोई में आप सभी का welcome है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, मुहर्रम स्पेशल चोंगा रेसिपी हम आज बनाएंगे। इसको आगे बताएंगे कैसे बनेगा। अस्सलाम वालेकुम। तो यहाँ पर हमने ये छोटी कटोरी से दो कटोरी मैदा लिया है, जो कि मैदा लगभग सौ ग्राम है और इसमें हल्का से नमक चुटकी भर डालना है, ज़्यादा नमक नहीं डालना क्योंकि मीठा रेसिपी बन रहा है तो हल्का से नमक की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो ये रेसिपी ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने घी गरम करके पहले से रखा है, उसे ऐड कर देंगे। बस एक बात का ख्याल रखना है कि घी इतना गर्म है कि आप इसे हाथ से टच नहीं कीजिएगा। एक कोई चमचा या कोई चीज़ लेकर उससे पहले इसको ठंडा कर लीजिए, फिर उसके बाद हाथ से इसको मसलिएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये गर्म ज़्यादा है, तो तब तक हम चमचे को लेकर इस तरह से इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। जब ये मिक्स हो जाएगा, जब ठंडा हो जाएगा तो फिर हम हाथों से मिक्स करेंगे ताकि इसमें गुठली कोई ना रह पाए, तो जिससे ये मुहर्रम स्पेशल चोंगा अच्छी तरीके से बनेगा। Chonge ki recipe अगर कि जिसने खाया नहीं है तो एक बार ज़रूर बना के इस तरह से खाइएगा। और हाँ, देखिए यहाँ पर ऐसे हाथ में लेने पे जब मुट्ठी बांधने पर ये आटा ऐसे आपकी मुट्ठी में आ जाए तो समझ लीजिए ये अच्छी तरह से तैयार हो गया। तो यहाँ पर हमने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। थोड़ी थोड़ी मात्रा में हम पानी को ऐड करते जाएंगे, पूरा एक साथ ऐड नहीं करना है। इस ऐड करके इस तरह से हम गूँथेंगे, इससे अच्छे तरीके से एकदम मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी पानी और डालेंगे, तो इस तरह से मैश करते हुए रखेंगे। तो आप सभी को अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर हम चोंगे के लिए आटा तैयार करके रख रहे हैं। कम से कम हमको इससे बीस मिनट तक रेस्ट कराना है इस आटे को, तब ये अच्छा खिल के आएगा। तो यहाँ पर बीस मिनट के लिए हमने रख दिया है, ढक के रख देंगे। तब तक हम दूसरी तरफ चलते हैं, इसमें और जो चीज़ें लगेगा उसे बताते हैं कि क्या क्या यहाँ पर लगेगा। तो यहाँ पर हमने ढक्कन लगाना बाकी है, ढक्कन लगा दे रहे हैं। इसके बाद बीस मिनट बाद इसे खोलेंगे। तो यहाँ पर चलिए एक पतीली चढ़ा दीजिए गैस पर, और जो जिस कटोरी से मैदा लिए थे उसी कटोरी के नाप से एक कटोरी चीनी डाल दीजिए, ज़्यादा नहीं डालना है। और फिर इसी नाप से आपको गर्म पानी डालना है। यहाँ पर हमने दो छोटी इलायची और थोड़ी सी मात्रा में केसर डाला है।
जैसा कि आप देख रहे हैं। और गर्म पानी का यूज हम करेंगे। तो एक कटोरी हम पहले पानी डाल के थोड़ा हिलाते जाएंगे थोड़ा, न अगर आप नहीं चलाएंगे तो नीचे तली में पकड़ लेगा चीनी। तो यहाँ पर हम एक कटोरी गर्म पानी डालें और थोड़ी सी इसमें करछी डाल के आप इसको चलाते जाइए तुरंत, नहीं तो ये नीचे पकड़ लेगा तो जल जाएगा चीनी। तो इस तरह से पानी की थोड़ी सी कमी लग रही है तो थोड़ा सा पानी हम फिर बाद में ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए इस तरह से बन के तैयार हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा ये जो चाशनी बनाए हैं, ये चाशनी लगभग तैयार होने वाला है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये चाशनी तैयार होकर रेडी हो गया। अब हम इसे एक तरफ रख लेंगे चाशनी को। इसी तरह से चाशनी बनाना है। अब आगे चलते हैं। जो हमने आटा गूँथ के रखा था मैदे का, वो 20 मिनट रेस्ट हो गया है। तो इसको अब हम अच्छी तरीके से मसलेंगे, लोई बना लेंगे और एक चाकू की हेल्प से इसे कटिंग करना है 5 टुकड़ों में। तो इस तरह से हम बना देंगे। देखिए यहाँ पर हम 5 टुकड़े काट ले रहे हैं। एक छोटा सा टुकड़ा हो गया है तो उसको हम बाद में इसमें मिक्स कर लेंगे, ऐड कर लेंगे। तो इस तरह से आप लोई बनाइए चकवा। तो इसी तरह से आप पांचों को बना लीजिए और इसे बेलना है। तो देखिए आप कैसे बेलते हैं। तो रो जैसे आप रोटी बेलते हैं उसी तरह से ये भी बेलाएगा। तो यहाँ पर थोड़े से आटा डालिए चकले पर अपने, फिर इसको गोल गोल घुमाइए इस तरह से। जिन्हें रोटी बेलना आता होगा वो आसानी से बना लेंगे। तो इस तरह से पतला पतला रोटी बनाना है। तो इस तरह से हम सभी रोटियों पांचों को बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर अभी हमारी पहली रोटी बन रही है, तो इसे साइड में हम रख लेते हैं। तो थोड़ा सा इस पर हम घी जो लिए थे तो घी लगाएंगे और थोड़ी सी मैदा इसके ऊपर छिड़केंगे, तब तक रख देते हैं। दूसरी लोई को तैयार करके हम दूसरा रोटी बनाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पर पहला जो जिस पे हमने घी लगाया था उस पर हल्का सा मैदा छिड़क कर एक रोटी रख दिया। फिर दोबारे में हमने घी लगाया, फिर मैदा छिड़का, फिर रोटी रख देंगे। इसी तरह आपको पांचों करना है। फिर घी आप लगाइए और फिर मैदा इस पे छिड़किए, फिर ये आ गई चौथी रोटी, इस पे थोड़ी सी फिर घी लगाइए और फिर मैदा आप ऊपर से छिड़किए। अब पांचवी रोटी ये आ गई। अब इसको इस पे नहीं लगाने की ज़रूरत है। तो इस तरह से आप थोड़ा से बगल बगल में दबा दीजिए जिससे ये बिखरे ना, और इसको बेलने की ज़रूरत नहीं है। अब इसी तरीके से आपको काटना है। तो चाकू की हेल्प से आप ऐसे लंबाई में जैसे भी आप काट सकते हैं ऐसे लंबाई में ये कटेगा। तो यहाँ पर आप काट लीजिए। चलिए हम आपको बना के दिखाते हैं। पहले एक कोने से आप इसको धीरे धीरे मोड़िए तो इसमें लेयर बनता जाएगा और इसका जो किनारा है वो वीडियो में कट गया है। तो उसका किनारा आप नीचे से ऐसे लगा देंगे कि वो निकलेगा नहीं। तो यहाँ पर एक टिक्की तैयार हो गया है पेड़ा, जैसा कि आप देख रहे हैं। और फिर ये दोबारा हम मोड़ रहे हैं। तो इसको आपको हम दिखाते हैं कि कैसे करना है। हाँ, ये जो बचा है इसे नीचे की तरफ लगाना है, फिर अपने हथेलियों से ऐसे टैप कर देना है, ताकि ये तेज़ी से टैप करेंगे तो इस तरह से टैप हो जाएगा। इसी तरह हम पांचों को बना लेंगे। यहाँ पर जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। तो अब हमें इसे हल्के हाथों से बेलना है। पांचों टिक्की को हम तैयार कर लिए पेड़े को। तो यहाँ पर हम हल्के हाथों से बेलना है इसे, आप तेज़ से नहीं बेलेंगे, नहीं तो इसका जो ओपन होने वाला ये है वो बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर जालीदार नहीं बन पाएगा ये लच्छेदार, अगर आप तेज़ से बेलेंगे तो। इसी तरह इतना मोटा बेलना है, ज़्यादा मोटा नहीं। अगर ज़्यादा मोटा बेल लेंगे तो ये पकने में देरी लगेगा और ये अंदर से गीला रहेगा। तो चलिए यहाँ पर तेल यहाँ पर तेल गरम हो चुका है, जो कि हम पहले से रख दिए थे चूल्हे पे तेल। तो कढ़ाई में करके ये रिफाइन ऑयल है, आप रिफाइन में या घी में भी छान सकते हैं। तो इस तरह से हम इसे पकने देंगे थोड़ी देर तक। तो आपको पलट के दिखाते हैं। ये इतना नरम हो गया है कि इस पौने से ये नहीं पलटाएगा, इसके लिए हमें दूसरा पौनी इस्तेमाल करना पड़ेगा पलटने के लिए। चलिए दिखाते हैं। इस तरह से देखिए उसका लच्छा जो है वो अलग हो रहा है तेल में, जैसा कि टूट के गिर रहा है, इतना ये मुलायम बन रहा है। तो यहाँ पर इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे पांचों को। तो यहाँ पर अभी भी फ्राई नहीं हुआ है, एकदम गोल्डन ब्राउन करना है। आपको आगे दिखाते हैं। थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा, दस मिनट इसको ब्राउन करने में। ये बात का ख्याल रखना कि धीमी आंच पे ही पकाना है इसे। अगर आप तेज़ आंच पे पका रहे हैं तो ये अंदर का जो मैदा है वो कच्चा रह जाएगा। तो इस तरह से आप सभी चीज़ को पकाते जाइए। एक बार अपने घरों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मुहर्रम स्पेशल चोंगा है। और जैसा कि आप जानते हैं कल नवी है, तो आज ये हमने बनाया है। तो यहाँ पर ये एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसको अब हम निकाल के बगल में जो चाशनी रखे हैं इसे चाशनी में डुबो देंगे। तो इस तरह से हम तीनों को निकाल के इस चाशनी में डालेंगे।
जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर चाशनी में पांचों जो मेरा ये पेड़ा बना हुआ था चोंगा, इसको पांचों को डाल दिए हैं। तो आगे आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमने तीन अभी डाला है, दो अभी बाकी है। फिर भी ये देखेंगे कि अभी जितना चाशनी है ये जल्दी से इसको सोख लेगा, क्योंकि ये चाशनी को खींच खींचेगा बहुत तेज़। अब बना भी काफ़ी अच्छा है, देखने में भी, खाने में भी बहुत टेस्टी है। एक बार अपने घरों में बना के खिलाइएगा, तब जाके कमेंट कीजिएगा। इस तरह से ये तैयार हो गया। चलिए हम इसे अब निकाल के सर्व करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, इसके पूरा लच्छा आपको दिखाई दे रहा है कि ये कितना लच्छेदार है, बना है। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर खसखस जो कि पुस्तक दाना होता है उसे डाल देंगे थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए। और फिर यहाँ पर हमने बादाम कटा हुआ लिया है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो, नारियल का मुरादा ले सकते हैं, पिस्ता भी और किशमिश, जो भी आपके पास काजू हो सब डाल दीजिएगा। तो यहाँ जो हमारे पास अवेलेबल था इस टाइम मैंने वही डाला। देखिए ये कितने आसानी से कट गया और खाने में एकदम मुंह में घुल जाएगा। इसे मैंने खा के बताया है कि ये घुल जाएगा। आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आए।